Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूं मनोज शर्मा और आज की क्लास में हम करने जा रहे हैं Class 12th का चैप्टर Accounting Ratio आगे कंटिन्यू, जिसको हम T.S.Grewal टेक्स्ट बुक से कर रहे हैं। अब तक इसके 107 क्वेश्चन हो चुके हैं, आज 108 क्वेश्चन से स्टार्टिंग करते हैं। अच्छा, उससे पहले आपको एक इन्फॉर्मेशन दे दें, हमारे इस चैनल पर आपको T.S.Grewal 11th class 12th class उसके जितने भी प्रैक्टिस क्वेश्चन हैं सभी अपलोडेड हैं। साथ में हर चैप्टर की जो 12th class है हर चैप्टर की एक्सप्लेनेशन की अलग से वीडियो है, तो आपको कभी चैप्टर को देखना है तो वो वीडियो भी अवेलेबल है। आपको आपको T.S.Grewal टेक्स्ट बुक के किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो जाए, चाहे वो कोई भी चैप्टर का हो, सारे के सारे क्वेश्चन आपको अवेलेबल हैं। मैं क्वेश्चन रीड करता हूं, 101 क्वेश्चन है जिसको हम T.S.Grewal टेक्स्ट बुक एडिशन है 2024। मैं रीड करता हूं, आप देखिए। लिखा हुआ है rupee 1,75,000 is the credit revenue from operation that is net credit sale of enterprises, यानी कि क्रेडिट सेल गिवन है हमें। If trade receivable turnover ratio is 8 times, और Trade Receivable Turnover Ratio भी आपको दे रखा है 8 times. Calculate trade receivable in the beginning and at the end of the year. हमें ओपनिंग यानी कि opening trade receivable find out करना है और closing trade receivable find out करना है। Trade receivable at the end is 7,000 more than that in the beginning, और जो ट्रेड रिसीवेबल है जो क्लोजिंग है वो 7,000 ओपनिंग से ज़्यादा है। तो कैसे करते हैं देखो, देखो सबसे पहले क्वेश्चन में देखो फार्मूला तो ये बनता है Trade Receivable Turnover Ratio का, net credit sale divided by average trade receivable. इस एक फार्मूले में देखें तो हमें ये भी गिवन है और ये भी गिवन है, तो ये चीज़ निकल जाएगी। अच्छा, जब ये निकल जाएगी तो इससे ओपनिंग और क्लोजिंग निकाल लेंगे। तो सबसे पहले तो एवरेज ट्रेड रिसीवेबल निकालने की कितना बनता है, ये देखो Credit Revenue from Operation आपको दे रखी है 1,75,000 और Trade Receivable Turnover Ratio भी, ये टी आर टी आर का मतलब इसको एब्रीवेशन आप लिख लो अब, Trade Receivable Turnover Ratio ये ऐसे लिखेंगे, क्लियर है, लिखना नहीं है समझाने के लिए बस आपको। भाई ये चीज आपको गिवन है, देखो पुट करो कितनी दे रखी है 8 टाइम्स ये लिखी हुई, और Credit Revenue from Operation आपको दे रखी है 1,75,000, पुट कर दो 1,75,000। एवरेज दे नहीं रखी, एवरेज निकल गई आपकी, एवरेज ट्रेड रिसीवेबल ये तो निकल ही गई, अब आपके क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हो जाएगी, चीज आपकी निकल गई, क्लियर है। क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दो, 8 से इसको डिवाइड कर दो, ये मल्टीप्लाई होगा या इससे डिवाइड होगा, तो एवरेज आ गई आपकी, लिख लो एवरेज ट्रेड रिसीवेबल कितना आ जाएगा 1,75,000 तो यहीं रहने दो और डिवाइडेड बाई 8 करोगे तो 21,875 आ जाएगा। ये क्या चीज आ गई नोट करो, एवरेज ट्रेड रिसीवेबल आ गई। पहले फार्मूला लिख दो, देखो एवरेज ट्रेड रिसीवेबल का ये रहा, लिख देते हैं एवरेज ट्रेड रिसीवेबल। फार्मूला था याद करो थोड़ा सा, opening trade receivable plus closing divided by 2, यही तो बताया था, लिख दो पहले। ये तो ओपनिंग आपको दे रखा है, ओपनिंग ट्रेड रिसीवेबल और प्लस करो Closing Trade Receivable, और डिवाइडेड बाई कर दो इसको टू, ये आपका है। अब नोट करो क्या चीज़ गिवन है इस इक्वेशन में, ये चीज़ तो गिवन है, ये निकली ये रही 21,875, लेकिन ना तो ये गिवन है और ना ये गिवन है। कैसे करेंगे इसको, देखो एक को एक्स मान लेंगे, ओपनिंग को यहाँ ले लो एक्स, ये मैं यहाँ लिख देता हूँ, ओपनिंग को कितना मान लेते हैं, ओपनिंग ट्रेड रिसीवेबल को ये रहा ओपनिंग ट्रेड रिसीवेबल, इसको यदि हमने एक्स मान लिया तो क्लोजिंग कितने आ जाएंगे, क्लोजिंग है 7,000 मोर बता रहा है, ये देखो ये लिखा हुआ क्लोजिंग ट्रेड रिसीवेबल क्या बता रखा है, रुपीज 7,000 मोर देन ओ ओपनिंग से, ओपनिंग से 7 ज़्यादा है। ओपनिंग को हमने एक्स मान लिया तो क्लोजिंग कितना आ जाएगा आपका, क्लोजिंग आ गया एक्स प्लस 7,000। अब इसको इक्वेशन में पुट कर दो भाई, हमने ओपनिंग को कितना मान लिया, एक्स मान लिया, लिख दो यहाँ पर, ये तो गिवन ही है, कितना है अभी निकाल लिया 21,875। ओपनिंग को हमने एक्स मान लिया, क्लोजिंग कितना है एक्स प्लस 7,000 लिखा हुआ है, लिख लो एक्स प्लस 7,000 और डिवाइडेड बाई 2 कर दो। अब इक्वेशन को सॉल्व कर लो भाई, जब आप इस इक्वेशन को सॉल्व करते हो तो ये बन गया 42, 43, 6, 43, 750 आ रहा है, 43, 750 इक्वल टू यहाँ क्या आ जाएगा, तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर रहा हूँ, ये टू एक्स प्लस 7,000 आ गया। अब इसको और इक्वेशन को सॉल्व करो भाई, इसको इधर ले आओगे तो माइनस का साइन हो गया, तो टू एक्स किसके इक्वल हो गया, ये रहा 43, 750 माइनस 7,000 करते हो तो ये टू एक्स इक्वल टू क्या बन गया, सेवन इसमें से माइनस कर दो कितना बन जाएगा थ्री थर्टी सिक्स सेवन फिफ्टी, और एक्स की वैल्यू आपकी आ गई thirty six seven fifty divided by two, one eight three seven five. ये क्या चीज़ आ गया, नोट कर लो, ये ओपनिंग ही तो आ गया। एक्स किसको माना था हमने, ये देखो ये लिखा हुआ ओपनिंग को, तो हमारे ओपनिंग ट्रेड तो आ गए, लिख लो ये क्या चीज़ आ गई, ये आपका ओपनिंग ट्रेड रिसीवेबल आ गया, लिख लो ओपनिंग ट्रेड रिसीवेबल। क्लोजिंग भी निकल गया अब आपका, ये तो ओपनिंग निकल गया, अब क्लोजिंग निकाल दो। क्लोजिंग कैसे निकल गया, इसी के तो वो था क्लोजिंग ट्रेड रिसीवेबल, इसके बराबर है जो ओपनिंग आया, ओपनिंग कितना आया है 18,375, इसमें प्लस करो 7,000 करोगे तो 25,375 आ जाएगा। ये क्या चीज़ आ गई, ये क्लोजिंग आ गई। दो ही तो आंसर निकालने थे हमें भाई, ये ओपनिंग फाइंड आउट करना था और क्लोजिंग। तो ये क्वेश्चन ये था। क्या करना है, पहले फार्मूला लिख लिया, फार्मूले में आपको ये भी गिवन था और ये भी गिवन था, तो मिसिंग करके ये चीज़ निकल गई। अच्छा ये आ गई। अब ना ओपनिंग दे रखा था ना क्लोजिंग दे रखा था, इसको हमने एक्स मान लिया, ये लिखा हुआ, इसके बारे में बता रखा है ये ओपनिंग से 7,000 मोर है, तो जितना ये है उसमें 7,000 ऐड कर देंगे तो एक्स प्लस 7,000 हो गया। तो ये चीज़ तो निकाल ही लाए थे अभी हमने, ये पुट कर दो, ये पता चल गई, डिवाइडेड बाई 2, फिर इक्वेशन सॉल्व कर लो। तो ऐसे था ये। अब एक और क्वेश्चन करते हैं 109, वो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है वो भी।
क्वेश्चन को रीड करता हूं, आप देखिए। लिखा है from the following information calculate opening and closing trade receivable. जैसे 108 में हमने ओपनिंग और closing trade receivable find out करा था, इसमें भी वही फाइंड आउट करना है। If trade receivable turnover ratio is 3 times, आपको ट्रेड रिसीवेबल दे रखा है 3 times. Cash revenue from operation is 1/3 of credit revenue from operation. Cash revenue from operation का मतलब कैश सेल्स बता रखी है। हमारी दो तरीके की सेल है, याद रख लो, एक कैश सेल्स और एक क्रेडिट सेल। कैश सेल्स को बोलते हैं cash revenue from operation, credit sale को बोलते हैं क्रेडिट रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन। दोनों को क्लब कर दें तो टोटल सेल बनती है, जिसको बोलते हैं रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन। हमें कैश बता रखा है, कैश सेल्स ये बता रखा है कि 1/3 है क्रेडिट का। Cost of revenue from operation is 3 lakh और cost of revenue from operation दे रखा है, यानी कि COGS, cost of good sold, sales नहीं है, ध्यान रख लेना। ये Gross Profit बता रखा है 25% ऑफ रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन। आपको जीपी दे रखा है gross profit revenue from operation का, लेकिन रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन दे नहीं रखी, ध्यान रखना। तो आगे फोर्थ पॉइंट में लिखा है trade receivable at the end are 3 times more. ये 3 टाइम्स मोर का मतलब है जितनी ओपनिंग होगी उसका 3 टाइम्स मोर, यानी कि ओपनिंग भी और प्लस क्लोजिंग जो ट्रेड रिसीवेबल है वो 3 टाइम्स मोर है, यानी कि 4x होंगे। वो अभी जब क्वेश्चन कराऊंगा तब समझाऊंगा। खाली 3 टाइम्स लिखा है तो 3x हो गए मोर, 3 टाइम्स मोर हो जाए तो जितना ओपनिंग है वो तो है ही, प्लस थ्री थ्री टाइम्स मोर हो रहा है तो वो 4x बनेगा। अभी जब क्वेश्चन करते हैं तब करते हैं। अब देखो कैसे स्टार्टिंग करते हैं इस क्वेश्चन की। देखो ये चीज हमें देखो गिवन है क्वेश्चन के अंदर। अब इससे हम क्या-क्या फाइंड आउट कर सकते हैं वो सोचते हैं। सबसे पहले तो हमें सेल्स पता चल जानी चाहिए, क्योंकि ना तो क्वेश्चन में कैश सेल्स है ना क्रेडिट सेल है, लेकिन हमें कॉस्ट कॉग्स दे रखी है, कॉग्स दे रखी है और जीपी दे रखा है, दोनों को ऐड करें तो सेल्स निकल सकती है। पहले सेल्स निकाल लो, फिर उससे क्रेडिट सेल आ जाएगी, उसके बाद क्वेश्चन की स्टार्टिंग होगी। तो आप याद रखो लेट टोटल सेल्स को एक्स एज्यूम कर लो पहले, फिर फार्मूला लगा देंगे हम। यहाँ लिखो let total revenue from operation, total revenue, total का मतलब दोनों मिलाकर, revenue from operation equal to X मान लो। ये आपका एक्स हो गया। ये क्या चीज मानी है हमने, टोटल सेल्स मानी है, ध्यान रख लेना। उसी को क्या बोलते हैं, सेल्स को ही क्या बोलते हैं, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, याद रख लो। तो ये तो सेल्स हो गई। अच्छा अब ये सेल्स किसके बराबर है नोट करो, कॉग्स के प्लस Gross Profit। अब वो फार्मूला पुट कर दो, यहां लिखो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन किसके बराबर होगा, cost of revenue from operation, यानी कि COGS plus gross profit. Cost of revenue from operation ये हमें गिवन है, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन मैं यहाँ कर भी देता हूँ और प्लस कर देना यहाँ Gross Profit, ये इसके बराबर होती है, याद रख लो सेल्स हमारी।
भाई रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन सेल्स को बोलते हैं, कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू किसको बोलते हैं, कॉग्स को, जो लिखाया था आपको। अब इसमें पुट करो, थ्री लाख रुपी दे रखा है, हमने इसको क्या मान लिया, एक्स मान लिया था, अभी याद हो आपको। पुट करो, ये आपको थ्री लाख रुपी दे रखा है। अब ये Gross Profit कितना बता रखा है, 25% ऑफ रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, इसका 25%, तो वन फोर्थ एक्स होगा, 25 अपॉन हंड्रेड करोगे भाई, ये क्या करोगे, 25 अपॉन हंड्रेड इंटू एक्स, यही तो करोगे, एक्स का 25%। करो इक्वेशन को सोल्व करोगे तो क्या बन जाएगा, ये तो थ्री लाख ही बन गया और ये वन फोर्थ एक्स बन गया आपका। अब इक्वेशन सॉल्व कर लो, इसको इधर ले जाओ, x minus one fourth x equal to कितना आ गया, थ्री लाख, और इसी को आगे ले जाओ, करते हो तो ये एलसीएम ले लोगे तो फोर एक्स फोर हो गया, तो ये तो फोर एक्स माइनस एक्स हो गया equal to three lakh. Cross multiplication कर दो, करते हुए तो थ्री एक्स हो गया और इक्वल टू ये मल्टीप्लाई कर दो तो ट्वेल्व लाख हो गया। एक्स की वैल्यू आपकी आ गई, कितनी आ गई, ट्वेल्व लाख डिवाइडेड बाई थ्री कर दो, यानी कि आपके पास सेल्स आ गई। नोट कर लेना, अब ये क्या चीज आ गई, ध्यान रख लो अच्छी तरह से। एक्स किसको एज्यूम करा था हमने, ये देखो ये लिखा हुआ रेवेन्यू को, यानी कि टोटल सेल्स आ गई आपकी, अच्छी तरह से नोट कर लो। अब हमारा क्वेश्चन हो जाएगा भाई, टोटल रेवेन्यू का हो या टोटल सेल का हो, मीनिंग तो एक ही है। कितनी निकल गई, फोर लाख। अब आप टोटल रेवेन्यू किसके इक्वल बनती है, दो ही टाइप की सेल है हमारी बिजनेस में, कैश सेल्स और क्रेडिट सेल, उससे वो निकल गई। फार्मूला लिखो, total revenue from operation equal to किसके बराबर है ये, एक तो कैश रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन के लिख लो, कैश रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, और प्लस कर दो इसमें क्रेडिट रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, दोनों के इक्वल ही तो है, क्रेडिट रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन। अब इसके अंदर फिर दोबारा ट्विस्ट आ रहा है, देखो क्या ट्विस्ट आ रहा है, ये चीज तो पता चल गई फोर लाख, लेकिन ये दोनों नहीं पता हमें। और क्या कह रहा है कि जो आपकी कैश रेवेन्यू है one third of credit revenue है, तो क्रेडिट रेवेन्यू को वाई मान लो थोड़ी देर के लिए, फिर ये निकल जाएगी। भाई यहाँ हम पुट कर लेते हैं, छोटा सा लिख लेते हैं, यहीं पर आपको लिख देता हूँ क्रेडिट रेवेन्यू को क्या एज्यूम कर ले, यहाँ लिख लो credit revenue from operation, revenue from operation equal to, let कर लो इसको, लेट हमने कर रखा है, याद रख लेना, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, उसको एक्स वाई मान लो, ये लो। यदि हम इसको वाई मान ले इसको तो पुट करो, ये देखो ये चीज तो आपकी आ गई, कहां से आ गई, फोर लाख, लिखो इसको तो फोर लाख ये रहा, ये तो निकल गया हमारा फोर लाख जो अभी अभी फाइंड आउट करा, ये हमें पता नहीं, लेकिन हमने इसको वाई अज्यूम कर लिया, लिखा हुआ है को हमने लेट कर लिया, ये रहा साइड में लिख दिया। अच्छा क्या कह रहा है ये रहा, जो आपको कैश रेवेन्यू किसके इक्वल है, one third of credit revenue, यानी कि जो क्रेडिट रेवेन्यू है उसका वन थर्ड, तो इसका वन थर्ड कर दो, करोगे तो कितना आ जाएगा, वन थर्ड वाई तो बनेगा। अब इक्वेशन को सॉल्व कर लो, ये लो ये फोर लाख हो गई, ये रहा, इक्वल टू करो एलसीएम ले लो थ्री, करते हो तो ये तो वाई और प्लस ये इस पे गया वन तो थ्री वाई। अब यहाँ इक्वेशन सॉल्व कर दो, ये तो ट्वेल्व लाख बन गया, और इक्वल टू कितना बन गया? फोर वाई। वाई की वैल्यू निकाल लो, वाई की वैल्यू आ गई थ्री लाख। और वाई आपने क्या एज्यूम करा था, नोट कर लेना, Credit Revenue from Operation, यही तो निकाला था हमने, Credit Revenue. वाई आपने किसको एज्यूम कर रखा था? Credit Revenue को। तो आई की वाई की वैल्यू निकल गई, लिखो भाई ये चीज आपके पास अब आ गई। अब हमें फार्मूले में अप्लाई हो जाएगा भाई। अब आपको क्या है, Credit Revenue पता चल गई और Trade Receivable Turnover Ratio दे ही रखा है, तो एवरेज निकल जाएगी और एवरेज के बाद फिर ओपनिंग और क्लोजिंग निकल जाएंगे। अब वो करते हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट लो भाई। अब आप जो है फार्मूला लगा दो किसका, Trade Receivable Turnover Ratio का। क्या फार्मूला था? Net Credit Revenue from Operation. लिख दो Credit Revenue from Operation, Credit Revenue from Operation, यही तो फार्मूला है, ध्यान रख लो, Revenue from Operation. और डिवाइडेड बाय क्या था, एवरेज Trade Receivable, याद रख लो एवरेज Trade Receivable. अब हमें क्वेश्चन में ये चीज पता चल जाएगी। चलो जी, ये चीज आपको क्वेश्चन में गिवन है, देखो Trade Receivable Turnover Ratio three times, लिख दो थ्री टाइम्स। और ये चीज आपने अभी अभी निकाली है, नोट कर लेना, थ्री लाख डिवाइड करो एवरेज Trade Receivable से, एवरेज Trade Receivable कितना आ जाएगा, करोगे तो वन लाख आ जाएगा, नोट कर लेना। इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो एवरेज आपके पास आ गई, एवरेज कितने निकल गई, एवरेज आपके पास आ गई, एवरेज Trade Receivable कैसे निकल गई, ये नहीं, ये थ्री लाख है, डिवाइडेड बाई थ्री करोगे, क्योंकि ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करोगे तो ये इससे मल्टीप्लाई होगा, फिर ये और ये इससे मल्टीप्लाई, तो ये तो थ्री लाख ही रहा और ये अपॉन में आ गया, तो कितना निकल गया, वन लाख। ये क्या चीज आ गई, नोट कर लेना, ये आपकी अभी एवरेज आई है। अब आपका क्वेश्चन हो गया यहाँ सॉल्व। कैसे हो गया भाई, ओपनिंग और क्लोजिंग पता नहीं, लेकिन हमें एवरेज तो पता चल गई। अब वो पुट कर दो फार्मूले में, लिखो एवरेज Trade Receivable का फार्मूला, एवरेज Trade Receivable किसके बराबर थी, नोट करो, लिख दो Opening Trade Receivable और प्लस करो Closing Trade Receivable, ये दोनों ही नहीं दे रखे, नोट कर लेना, Closing Trade Receivable और डिवाइडेड बाई कर दो इसको टू, ये रहा। इस क्वेश्चन में ना तो ये, ये तो पता चल गया वन लाख है, ना तो आपको ये पता, और इसके बारे में लिखा है कि ये कितना है, इसका थ्री टाइम्स मोर है। बहुत ध्यान से देखते जाओ। हम यदि ओपनिंग को एक्स एज्यूम करते हैं, लेट कर लो यहीं पर Opening Trade Receivable लिख लेना ये ऐसे आप एक्स एज्यूम करा है, ये रहा, एक्स पुट करो अब यहाँ, ये तो वन लाख हो गया, नोट करो ये रहा, बहुत ध्यान से देखते जाओ, इक्वल टू करो ओपनिंग को एक्स करा, और ये क्या बता रहा है, देखो एक वर्ड होता है थ्री टाइम्स और एक वर्ड है उसके साथ जुड़ा हुआ है वर्ड मोर। मोर का मतलब क्या है, खाली थ्री टाइम्स होगा तो क्लोजिंग कितना होगा, थ्री एक्स होगा। लेकिन यदि लिखा जाए थ्री टाइम्स मोर तो यानी कि थ्री टाइम्स मोर है तो इतना तो है ही और प्लस थ्री एक्स हो रहा है। क्लियर हो गया? ये ऐसे बहुत ध्यान से देखो, डिवाइडेड बाई टू करो। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दो, ये तो टू लाख बन गया, ये लो चीज अच्छी तरह से नोट करो, खाली 3 टाइम्स होगा तो थ्री एक्स लिखोगे, लिखा जाए 3 टाइम्स मोर तो यानी कि इतना तो है ही, थ्री एक्स मोर है। क्लियर हो गया? सॉल्व करो, कितना बन गया ये करते हो तो ये तो 2 लाख बना, कैसे मल्टीप्लाई कर दिया मैंने, और ये बन गया आपका फाइव एक्स। एक्स की वैल्यू निकाल लाओ, निकाल लाओगे तो ये तो 2 लाख आ गई, डिवाइडेड बाई 5 करो 40,000। और आपने ये क्या चीज़ फाइंड आउट हो गई, नोट करो 40। एक्स किसको एज्यूम करा था, ये रहा ओपनिंग को, तो ये तो मेरे ओपनिंग आ गई, लिख दो। अब क्लोजिंग भी आपके आ गई, क्लोजिंग कितने आ गए या लिख लो, closing trade receivable, closing trade receivable कितने हैं आपके, ओ एक्स कितना निकल गया 40, ये फोर एक्स बनता है तो इंटू करो 4, कितना बन गया वन लाख सिक्सटी। दोनों आंसर आ गए। एक ओपनिंग आ गया आपका कितना 40,000, क्लोजिंग कितना आ गया वन लाख सिक्सटी। तो इसमें यही फाइंड आउट करना था। क्या करना था क्वेश्चन में दोबारा से समझ लो। जब कभी क्वेश्चन में आपको ना तो कैश सेल दे और ना क्रेडिट सेल और ना टोटल सेल दे, तो सबसे पहले तो सेल्स निकालो जब जीपी दे रखा है, क्योंकि क्वेश्चन में कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड दे रखा था और जीपी, दोनों को आप इक्वेशन में पुट करो तो टोटल रेवेन्यू आ गई, उसी को टोटल सेल बोलते हैं। उसके बाद जब हमें टोटल सेल पता चल गई तो हर बिजनेस की टोटल सेल किसके इक्वल होगी, कैश सेल्स और क्रेडिट सेल के। अच्छा, कैश और क्रेडिट सेल भी नहीं दे रखी, लेकिन हिंट दे दिया कैश सेल किसके इक्वल है, 1/3 ऑफ क्रेडिट सेल। तो टोटल सेल पता चल गई थी, टोटल को पुट कर दो, एक कोन में से एक्स एज्यूम करा तो वो उसका 1/3 हो गया, तो टोटल आ गई आपके पास। अब आपको क्रेडिट सेल पता चल गई, क्रेडिट पता चल गई तो ट्रेड रिसीवेबल Turnover Ratio दे ही रखा था, उससे एवरेज ट्रेड रिसीवेबल आ गई। एवरेज के बाद फिर एवरेज का फार्मूला लगा दो, उससे क्या है भाई, ये चीज़ तो आपको पता ही चल गई थी कि कितनी आई थी, एवरेज ओपनिंग और क्लोजिंग के इक्वल है, वो पुट कर दो, ओपनिंग क्लोजिंग दे नहीं रखे थे उनको एक्स एज्यूम कर लिया था हमने। क्लियर हो गया? तो ये था ये क्वेश्चन। अब नेक्स्ट क्लास में आगे कंटिन्यू करेंगे, आप यहाँ तक प्रैक्टिस कीजिए। कोई भी डाउट लगता है you will ask in comment section. आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है प्लीज इसको लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching my video. Next class में जल्दी मिलते हैं।